दो आपना सेशन करें जो वेक्टर काल एल्थरी है जो इसका वर भुर्टन चीज हो दी जहाँ पर एंप्र को आड़ करना सीखते हैं अब अगर दो लेक्टर ऐसे हैं तो अम नॉमली अड़ कर देते हैं अगर वेक्टर ऐसे परपेंडिकल ने तो अंडर रूट ओफ एस्कोर plus B square मतलब यह वाला vertical plus horizontal है न वो कर देते हैं तो हम यह सारी चीजे करते हैं बट क्या आपने कभी notice किया है कभी भी अगर मैं आपको vectors ऐसे opposite दे दूँगा तो subtract कर दोगे बट अगर मैंने कभी आपको vectors ऐसे दे दिये कि यह आपके पास दो vectors ऐसे हैं किसी angle पर है तो कैसे करोगे under root of a square plus b square plus 2ab cos theta ठीक है न तो वो होता है आपका parallelogram law है न तो यह कैसे आता है बहुत ही simple है और again just for fun आपका दिमाग खोलने वाला हूं मैं आज तो बड़ा मज़ा आएगा let us get started ठीक है तो सबसे पहले before I get before I begin आप अगर बिलकुल amazing होना चाते हो vectors में अगर आपको लगता है कि नमो सर के साथ मुझे इंटराक्ट करना है तो यार आप मैं invite करता हूं आपको हमारे plus के जो students है जो हमारे paid courses में हमारे साथ पढ़ रहे है personalization के साथ उनके साथ एक jld अभ्यास session हो रहा है मेरा आप भी उसमें free में आ सकते हो इस jld अभ्यास में already दो एक अभ्यास हो चुका है यह second jld अभ्यास है तो अभी तक का जिता भी पढ़ा है उसके practice problems हम इस session में करेंगे तो आप इसको click कर सकते हो मेरे मैम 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 इसका link गलत है इसको link करेक करा रहा हूं वो डौट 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 रहा है ला इसकी वजजे से गलत हो रहा है दौट डौट की वज़े से एक मिनट तो पूर्डिमा मैम is getting this corrected यह link correct होते ही अपन class को start कर देंगे JLD अभयास का link गलत है live chat में live chat में इसका link गलत है बच्चो तो एक बार यहाँ पर देख लेते हैं यहां पर हम यहां पर भी गलत कहले स्क्रिप्षीन में घृइलां जाय शाल हैं जयां पढ़ा रहा है यहां सब्सक्राइब करें यहां तो थे है ठीक है बच्चों मैं एक बार अपने टीम को फोन कर लेता हूं आपके सामने इसको यहीं पर रिजॉल्व कर देते हैं ठीक है जस्ट मिनिट मैं डिस्क्रिप्शन में जेली अभियास टू होना चाहिए और लाइफ चैट में भी एक मिन आपकी पूर्णिमों मैं इस गेटि सब्सक्रिप्शन में इसका डिस्क्रिप्शन दे दूंगा तो यार और बहुत अच्छी बात है हमारे साथ जुड़ चुके हैं और यह अभी कुछ दिन पहले ही तीन दिन पहले तक यह 50,000 पे था तो यार यह बहुत बड़ी आब आता है थैंक्यों सो माच है आप हमारी फैमिली को बड़ा बनाते जा रहे हो and I think so at any moment at any moment we can hit 19.9 million sorry 9 1.9 million 19 तो बहुत बड़ा हो जाता है 1.99 million हम हिट करने वाले फिर 2 million 1.989 है आक्चुली बस आक्चुली खाली 100 और बच्चे चाहिए कि यह 1.99 हो जाएगा ठीक है तो डेफिनिटली यार बच्चों अगर आपने अनकाडमी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं क चाहिए एक वट रुको हाँ यह देखो इसको मैं क्लिक करो जेली अब्यास और यह हाँ आगया वेक्टर स्थू देखो यह उसका लिंक है प्लीज इसको सेफ कर लेना इसमें तुम्हें कलाना है ठीक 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 है ठी let us get started I think enough enough time given अब चलो हम बिगन कर रहे हैं बिगन कर रहे हैं अरे भाई कहां गया वह फाइल कहां गई एक मुट बच्छो फाइल कहां गई है जस्ट विनिट है हाई थ्री है कुछ से बंद हो जाती है कि हां अजी मैं थैंक यू सो मच हाँ चलो लेट्स बिगन हाँ चलो एवरीवन वेक्टर आज हम क्या करने वाले ट्राइंगल एंड पार्लेलो ग्राम लॉव औफ वेक्टर एडिशन है ना वेक्टर को आप नॉर्मली याइड नी कर सकते दो किलो आलू चार किलो आलू तो छे किलो आलू ऐसे नहीं होता ठीक मैं नमो कॉल और मेरा काम है आपको फिजिक्स से प्यार कराना और आज कर सेशन अगर आपको अच्छा लगे तो डेफिनिटली यार प्लीज हिट लाइक फॉर इस टीम से बढ़कर कोई कुछ नहीं है और इस टीम और इस फैमिली से बढ़कर कुछ नहीं है जो फैमिली इमोशनल जो एक चीज हमने चार साल पहले स्टार्ट की थी यार मतलब वो एक फ्लाइंग कलर्स के साथ इतनी अच्छी तरीके से ग्रो कर रही है थैंक यू सो मुच फॉर थैंक यू फॉर शोइंग सो मुच अफ लव और लगातार प्रड्यूस करने वाली यह टीम है उसक इस टीम से personalized way, voice call feature और इन सारी चीजों के साथ पढ़ना चाहते हो तो आप Unacademy का subscription ले सकते हो Unacademy का subscription लोगे तो आप code यूज कर सकते हो उड़ान क्योंकि यह टीम उड़ान है इससे आपको maximum possible discount और benefit मिल जाएंगे योधा यलगार batches के access मिल जाएंगे number one batches of the country जिसने यह result प्रेडियूस किया है बच्चों ठीक है उसके लावा यह जरूर अटेंड कर लेना 2024 वाले बच्चों के लिए एक webinar भी हो रहा है अपने सारे friends को भी इसके बारे में जरूर बताना तुम लोग भी अटेंड करने की पूरी कोशिश कर लेना चलो अब स्टार्ट करते हैं How do you represent a vector in 3D? 3D में किसी vector को कैसे represent करते हैं एक vector को 3D में कैसे represent करते हैं अभी तक हम जो vector सोच रहेते हैं हम 2D ही सोच रहेते हैं max to max हम 2D ही सोच रहेते हैं बोलते ते यूरr यह x-axis है हम बोलते थे यार, ये y-axis है, हम बोलते थे, यार, ये एक vector है v, ठीक है, ये इसी plane में पढ़ा y, ये इसी plane में पढ़ा ya, acceleration का हो सकता है, force का हो सकता है, एक vector है, ये इसी में पढ़ा था x और y-axis में, हमने max to max क्या सीखा था, इसको तोड़ना सीखा था ना X और Y में इसको हमें X और Y में तोड़ना आ गया था हम बोलते थैयार cosin sticks ठीक है, तो हम बोलते थैयार इसको 2 component में तोड़ दो यह हो गया V cos theta और यह दूसरा वाला हो गया V sin theta परफेंडिकला वाला है ना यह हो जाएगा V sin theta हम यह vector को तोड़ना आता था और हम कैसे तोड़ते थे एक सब्सक्राइब लिख सकते हैं V cos theta i cap plus V sin theta j cap क्योंकि i cap direction में यह j cap direction में आपको मैंने बताया था था ना कुछ unit vectors पहले से आपको पता होते हैं कुछ पहले से पता है x-axis में जो unit vector होता है one unit का वो होता है i cap यहाँ पे होता है j cap यहाँ पे होता है k cap अब क्या मुझे आप यह चीज़ बता सकते हो अगर किसी पे तीन forces लग रहे हैं मेरे बच्चों अगर किसी पे तीन forces लग रहे हैं यहाँ पे 4 newton और यहाँ पे 2 newton, 2 newton है ना, तो अगर किसी पे इतना force लग रहा है, यह सारे vectors हैं, ठीके न, यह सारे vectors है, और यह इस नन्नी सी जान पे लग रहे हैं, यह इस नन्नी सी जान पे लग रहे हैं, यह इस नन्नी सी जान पे पकड़ने में बड़ी problem हो रही है, रु अब अगर तुम्हें लिक्ट लंटar त्टिंड वह संसीन रिजूंगा गोलके सब्सक्राइबिदांगे आधा जूस्त फॉच्था रेंगर रही ओडर मेरे और इसका यह खॉइंटियम अन?' हुआ हम कि मीध्यों डेका से ऐधा में को आपको यह बात समझ में आ गई है कि यह बात करने की कोशिश कर रहे हैं अब अगर आपको यह चीज समझ में आनी है, तो वो box, मैं में बहुत बॉक्स पास कर सकता आप, है ना, यह इस से देख लेते हैं, इस box से देख लेते हैं, यह cuboid box है, मतलब अगर एक force लग रहा है, इतनी length का एक force लग रहा है, और फिर इतनी length का एक force लग रहा है, ठीक है, यह यह और यह, है ना, इसके अंदर जो ऐसे 3D diagonal होगा, जो यहां से पास होगा और यहां से निकलेगा, वो 3D diagonal तुमारे resultant होगा, उसकी length और उसका direction तुम्हे resultant देगा, तो always remember diagonal is God, always remember diagonal is God, जैसे कि for example, अगर यह forces लग रहे हैं, मेरी बाद ध्यान से सुनना, अगर 3 forces लग रहे हैं तुमारे body पे, है न, एक यह force लग रहा है, ठीक है, this is let's say FX, this is let's say FY and this is let's say FZ, है न, and this is your resultant force, this is FX I cap plus FY J cap plus FZ K cap, यह तुमारा 3D में force है, XYZ तीनों में खेलता वा जा रहा है, तीनों में खेलता वा जा रहा है, this is about your vector in 3D format, अब जैसे इसको देखिए, इसको देखिए बच्चों, बड़ा कैसे लिख सकता हूँ, मैंने बोला मैंने AX displacement किया, इसको हम displacement से सीखेंगे, displacement जिंदाबाल, ठीक है, हम बोलेंगे कि मैंने एक displacement लिया AX I cap, है न, AX यहाँ पर आ गया, चलो, मैंने क्या किया, AX I cap displacement लिया, AY J cap displacement लिया, क्योंकि मैंने Y direction में लिया, तो यहाँ पे मेरा coordinate क्य आया, उसके बाद मैं Z में उपर आया, तो फिर मैंने एक और displacement ले लिया, A, Z, K cap, अभी इसी चीज़ को मैं इसके form में यहाँ पर बड़े प्यार से समझाओंगा, इसको ध्यान से देखना, सबसे पहले मैंने AX displacement लिया, है न, AX, AX I cap, फिर मैं Y direction, यह Y direction है, फिर मैं गया, A, Y, J cap, उसके बाद मैं Z direction में गया, A, Z, K cap, तो मैं यहाँ पर आ गया, तो basically मेरा resultant displacement क्या हुआ यह, यह मेरा resultant displacement हुआ, 3D में feel करके देखो, तो आपने क्या बोला, यार, मेरा A displacement यह हो जाएगा, 3D form में, तो 3D में हमेशा vectors को हम I, J, K में लिखेंगे, क्योंकि draw करना कर सकते हो, बड़ बड़ा मुश्किल हो जाता है, एक plane पे आप 3D चीज कैसे draw करोगे, ठीक है, 3D drawing थोड़ी कर सकते हो, तो इस चीज को फिर से feel करो, यह आपका resultant displacement था, X, Y, Z, है न, तो आपने resultant displacement कैसे हासिल किया, कैसे हासिल किया, आपने यह, यहाँ पे X, Y, Z, X, Y, Z, X किया आपने, ठीक है, इसको फिल कर पा रहे हो, इसको फिल कर पा रहे हो, यह 2D में, 2D में आप ऐसे visualize करते थे, 2D में आप ऐसे visualize करोगे, थोड़ा ध्यान से देखो, है न, 2D में आप क्या करते थे, इसको ऐसे तोड़ देते थे, देखो, rectangle law, जो था न, आपका rectangle law, यह resultant है उसका यह एक component है, यह दूसरा component है, है न, diagonal से आपने दूसरे components निकाल लिया है, ठीक है, तो यह तो आपने already visualize कर लिया है, है न, तो यह resultant है, यह दो components है, आपको vector को तोड़ना भी आना चीए, तोड़ के जोडना भी आना चीए, ठीक है न, अथा आपनी पहली इक लास में ये चीज़ कर ली थी, अब 3D में क्या होता है बच्चे, 3D में कुछ नहीं होता, 3D में तुम्हारे पास, तुम देख सकते हो, 3D में, है ना, तुमने X displacement लिया, Y लिया, है ना, समझ गे मेरी बार, पहले X लिया, फिर Y लिया, फिर Z लिया, ठीक है, या तुम इसको ऐसे देख रेडियो मेरे साथ, क्या इस चीज़ को विजुलाइज करने के लिए, रेडियो तुम लोग मेरे साथ, मैं एक displacement करने वाला हूँ, बच्चो, मैं एक displacement करने वाला हूँ, यहां पर तुम में बताऊंगा, Y diagonal is always got displacement, मैंने किया, displacement लिखा, मैंने S, displacement मैंने लिखा, S, ठीक है, अ एक ये ले लिया, उसके बाद, नमो, सर मैं न, यहां पहुझ गया, फिर मैंने Z displacement लिया, इंद के कैब डिरेक्शन, चलो, इसको भी S displacement हुआ क्या? S displacement 3D diagonal हुआ, इस к्यूॉबॉइट का 3D diagonal हुआ, जल्दी سे बताओ, तुम्हारा यार, मेरे बच्चों, ये तुम्हारा initial था, और मेरी जान ये तुम्हारा final था, तो, बेटा, तुम्हारा ये resultant हो गया, ये क्या क्या तुम्हारा resultant हो गया क्या मुझे बताओ यह एस तुम्हारा resultant आ गया isn't this your resultant vector don't you see this as the 3D diagonal है ना यह सब चीज़े किताबों में नहीं लिखियोगी यह मेरी लैंग्वज है यह सब चीज़े नहीं होती है यह मैंने डिवाइस किये कि तुम लोग इसको विजुलाइज कर पाओ तुम देख पा रहे हो यह 3D डाइगनल क्यूबाइट का डाइगनल क्या आपको यह बात समझ में आ रही है बच्चों हां TRS करेंगे बच्चों बहुत जल्दी करेंगे सो बहुत क्रूशिल है बहुत ही एक्स्पेरिमेंटल बैच रहा है 2022 वाला बहुत मतलब अगे नियार तुम भी दो साल बात वहां पर होगे तो इस वरी इंपॉर्टेंट प्लीज अंडरस्टाइड अभी तुम लोगों के लिए इस इंपॉर्टेंट की मैं तुम्हारे इंट जादा फील आती है अब हम इसी चीज को फोर्स से देखेंगे है इसी चीज को फोर्स से समझेंगे कितने सारे बच्चे मेरे साथ है कितने सारे बच्चे मेरे साथ है इसको फील करेंगे अच्छे से फील करेंगे ठीक है अब मैंने क्या बोला मेरी जान मैंने क्या बोला कि तु यहाँ पर बैठा है, यह देख, यह लडडू है तु है ना, तु यहाँ पर तिर को बिठा दिया, मैंने, origin पर बिठा दिया, origin पर बिठा दिया, अब तेरे साथ अत्याचार होगा, अब मैं तेरे पर एक force लगा रहा हूँ, अब मैं तेरे पर एक force लगा रहा हूँ, X Newton, X Newton, और मैं तेरे पे न, Y direction में भी एक force लगा रहा हूँ, which is Y Newton, और मैं तेरे पे इस पे भी एक force लगा रहा हूँ, which is Z Newton, यह सारे forces है, अब यह सारे forces है, मैं तरे कोई यहां से भी खीच रहा हूँ, यहां से भी खीच रहा हूँ, यहां से भी खीच रहा हूँ, जाएगा जाएगा के अगर ऐसे तो यार इससे क्या बनेगा इसे एक तीन फॉरस लग रहा है तो में तो तो कहा जाएगा इससे क्यूब पर इतने सारे रिसोर्सेस तुम चेक कर लेना चाहिए अगर तुम्हें यह वाला पार्ट कहीं मिले नहीं मिलेगा मैं बता रहा हूं यह हमने अलग से आड़ कर वाया है ठीक है क्यों कि एक बच्चा जब मैं था तो मैं भी ऐसी विजुलाइस करता था तो मैं चाहता हूं कि तुम्हें भी विजुलाइसेशन मिल पाए तुम्हें ऐसे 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 मिल रहा है चाहिए चेक कर लेना बच्चो बड़ा मजाएगा तुम्हें वाइस चैनल इस यूनिक इत्ता जादा ग्रो क्यों किया बहुत ऑनेस्ली काम किया है बच्चो हम सबने देखो इसमें यह एफ एक चीजह से समझने अ गई है इसमेंग कर आदेग सब्सक्राइब चलो, एक अच्छी सी बात करते हैं, अब कोई मुझे बताए कि कितना displacement हुआ, अब मुझे कोई बताए, यहाँ पे आपने x लिया, यहाँ पे y लिया, यहाँ पे z लिया, कितना displacement हुआ, अगर मैं बोलता हूँ कि तुम्हारा displacement vector 3D में पता है, क्या है, 1i क्या है, प्लस 2j क्या जल्दी बताओ, यहाँ पे एक coordinate पता है, दूसरा coordinate पता है, displacement क्या हुआ, distance formula से, क्या आएगा, जल्दी से बताओ, यह तुमने यहाँ तक सीखा है, x और y तक सीखा है, मैं तुम्हें z तक सिखा दूगा, ठीक है, यह इसी को तुम एक्स्टेंड कर सकते हो, z में, 3D में, ठी magnitude of this 3D vector, magnitude of this 3D vector, सेम चीज़ यहाँ पे भी है, डरो मत, सेम चीज़ यहाँ पे भी, तुम्हें पता है, इस क्यूबएड में, यह x है, यह y है, यह z है, तो तुम्हें पता है, यह वाला coordinate कितना होगा, यह side, देखो देखो यहाँ से, x, y, z, यह भी, क्योंकि यह x है, तो य इस अगसान है, तो यह यहाँ यहाँ, से 0,0,0 से यहाँ पर भी तुम distance formula लगा सकते हो, यहाँ पर भी force का magnitude क्या हैगा, खाली f है न, underroot of x-0 का whole square plus y-0 का whole square, plus z-0 का whole square, distance formula लगाया तुम्हें, यहाँ पर तुमने क्या लगाया, distance formula लगाया, अब इसको तुम्हें रटवाए जल्दी से बताओ, इसका मैगनेट्यूट का फॉर्मला क्या होगा अगर एक वेक्टर तीन कॉंपोनेंट है, अब तुमने तो बहुत अच्छी से भी समझा, डिस्प्लेस्मेंट से भी समझा, तो यह तुम्हारे लिए बहुती फालतू हो गया, फालतू हो गया, अब कुछ भी नहीं है बता ओ ये वेक्टर क्या है इन तीनों से मिलके बनता है यह एक्स है यह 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 जड़ है है ना मेरी जान यह यह displacement से और भी ज्यद्ध से उधा सिंपल हो जाता है चलो नमो सार मुझे तो displacement से करने का मन है displacement से ज्यादा असान हो जाता है यह ना मैं मानता हूँ मानता हूँ कोई problem नहीं है तो तुमने पहले मुझे ax displacement करा दिया अब यार है न ax को x लिखते तो ज्यादा नीट रहता तो आपने पहले मुझे ax displacement करा दिया फिर आपने मुझसे a y displacement करवा दिया फिर आपने मुझसे a z displacement करा दिया a z तो आप बिटा कौन से पॉइंट पर पहुच गए a x, a y, a z यहां पर पहुच गए और आप कहां से पहुच है 0, 0, 0 से तो आप आसानी से निकाल सकते हैं कि हाँ यार आपका net displacement यह हुआ यह final था यह initial था मैंने दो तरीके से कराना है न हाँ हाँ वैसे इसका solution बहुती गंदा दे रखा होता है बुक्स में तो यह एक तो मेथड है एक तो मेथड है डिस्टेंस कॉडिनेट जोमेट्री है न डिस्टेंस फॉर्मिला एक मेथड है डिस्टेंस फॉर्मिला दूसेरा बी बतां होंक डेंट वरी एक एडिसेंस फॉर्मिला तुम्हारा इज गाएगा यह तुम्हारा तीन दिस्प्लेसमेंट उहत्मने यह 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 AXI क्याप AYJ क्याप AZK क्याप और तुम्हारा resultant क्या है initial final के बीच का येस तो तुम्हें A भी दिख गया A तुम्हारा 3D diagonal है coordinates लिखने से तुम्हें coordinates से अराम से कर दिया क्यार A का magnitude A का magnitude या simply जिसको तो मैं A बोल सकता हूँ वो क्या है without the vector वाला यह हो जाएगा तुम्हारा AX square plus AY square plus AZ square आज के बाद तुम्हें कोई भी कोई vector देगा बोलेगा यार यह velocity vector है नमो सर यह velocity vector है पता ही क्या है वनाई gap है सर यह प्लस 1J gap है सर यह प्लस 1K gap है बोलेगा हाँ यह 3D में न सर हाँ 3D में 3D में सर इसका इसका resultant किता है सर मैं बोलूँगा अंडर root of 1 square plus 1 square plus 1 square यह root 3 है यह root 3 जितना लंबा है बस इसको डिरेक्ली तुम बोला root 3 कैसे आया root 3 अंडर root of इसका square करो plus minus से फरक नहीं कर पड़ेगा क्योंकि square है plus 1 square plus 1 square इसको draw नहीं करना अब directly अगर कोई पूछेगा V की value क्या है तो आप यह कर दोगे है यह ना 1 2 3 में अंडर root of 1 square plus 2 square plus 3 square ठीक है ना इतना ध्यान रखना यह चीज तुम्हें बहुत fast बनाएगी बस इतना ध्यान रखना यू नीड तो नोड दिस अगर मैंने तुम्हें कोई 3D में vector दे दिया तो तुम उसका length निकाल सकते हो उसका magnitude निकाल सकते हो magnitude of the vector का ये formula आ गया अब देखो method 2 method 2 है vector addition vector addition vector addition के लिए तुम लोग ready हो मेरे साथ vector addition के लिए तुम लोग ready हो कितने सारे लोग ready है पताओ कितने सारे लोग ready है तो सबसे पहले तुम क्या बोलोगे vector addition के लिए तुम मुझे बोलोगे कि नमो sir चलो एक दूसरा orange color use करते है आप बस यह बताओ कि अगर मैं ax और ay का resultant लूँगा rectangle loss है तो मैं पता है यह 90 degrees है तो rectangle loss से यह क्या आएगा under root of ax square plus ay square ठीक है यह आजाएगा ax square plus ay square मतलब मैं यह बोल सकता हूँ इन दोनों का resultant किता आएगा under root of ax square plus ay square और फिर अगर मैं इसका resultant az से लूँगा तो वो क्या आएगा इसका square plus इसका square क्योंकि यह एक और rectangle हो जाएगा क्या आपको समझा रहा है पहले मैंने इस rectangle में तुमने यह displacement लिया यह displacement लिया तो तुमने इन दोनों vectors का resultant निकाला resultant क्या है under root of ax square plus ay square ax और ay का और फिर az अब समझे मेरी बात जो तुम्हारा यह वाला एक vector है मुझे कुछ और डंड़े चीह होंगे यहाँ ठीक है यह डंड़ा लेते हैं तो basically देखो इन दोनों का resultant तो यह आ गया अब इसका और इसका resultant निकालना है अब इसका और az का निकालना है तो वो क्या वो भी एक rectangle triangle होगा तो उससे यही चीज़ आ जाएगी जो लोग समझ गए वो समझ गए जो नहीं समझे कोई chill करो क्योंकि तुम्हें अगर यह चीज़ समझ में आ गई तो बहुत simple है इन्होंने तो कोई यही तो किया है इन्होंने तो बहुत असानी से समझा दिया पहले मैंने क्या किया इन दोनों का resultant निकाला वो a1 था फिर उसका resultant मैंने तीसरे के साथ निकाल लिया समझ गए मेरी बात इन्होंने बोला क्या इसका और इसका resultant यह है और फिर इसका resultant क्या होगा यह भी 90 डिग्री पह होगा under root of this square प्लस this square ठीक है समझें अब यहां पे कर लेते हैं तो इन्होंने क्या क्या करने वाला हो देखो ध्यान से a vector is equal to इसको मैं एक r1 बोल देता हूँ इसको मैं r1 vector बोल देता हूँ इन दोनों को k को मैं r1 vector बोल देता हूँ a x i cap plus a y j cap plus a z k cap अब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ उस चीज को समझना अब यह जो है यह तुमारा r1 vector था बच्चे मेरे यह तेरा r1 vector था ठीक है इसको r1 mark कर दो ऐसे ठीक है यह वाला vector तुमारा r1 vector था अब बिटा r1 vector किता है यहां से तुम अराम से निकाल सकते हो r1 की length क्या होगी under root of this square plus this square a x square plus a y square यह आप coordinate formula से निकाल सिंपल है ऐसे याद हो गया तुमसे तुम्हें पता है rectangle लगा दो उस पर ठीक है अब तुम्हें पता है यार इसका magnitude क्या है तुम्हें पता इसका magnitude क्या है अब इसके लिए एक और इसके लिए एक और right angle triangle बनाओ ठीक है जहां पर तुम बोलोगे यार हाँ यार यार ये आरवन है ठीक है यारवन है और ये इसके perpendicular है देखो ये इसके perpendicular है az इसके perpendicular है देखो देहन से यह वाला वेक्टर है तो basically मैंने यह वाला triangle यहाँ पर बना दिया अब जल्दी से बताओ A क्या आएगा under root of this square प्लस this square तो वह आ जाएगा न AX square प्लस AY square प्लस AZ square light लेना अगर समझ में नहीं आए तो कोई problem नहीं है ठीक है पहला वाला मेथड आ गया था आगे बढ़ते हैं direction cosines direction cosines direction cosines थोड़ा सा डरावना लगता है बट बहुत simple होता है direction cosines इसके लिए यह figure समझो यह figure तुम्हारे सामने जो लिखा है न एक 3D vector है 3D में एक vector बनायावा है vector कौन सा है यह A यह A vector बनाया है A vector is making an angle of A vector is making an angle of alpha with the x-axis alpha with the x-axis beta with the y-axis and gamma with the z-axis चलो थोड़ा और प्यार से समझाते है यह तुम्हारे x, y, z के coordinates है इसको 3D में समझाना बहुत ज़रूरी है ठीक है फिर से देखो यह x है यह y है यह जो उपर जा रहा है वो z है तुम्हारा यह 3D vector है यह तुम्हारा 3D vector है है न यहाँ पर A ऐसे निकल गया अब यह A एक angle बना रहा है बेटा धिहान से देखो A एक angle बना रहा है 3D में देखना 3D में देखना A एक angle बना रहे यार इसमें stability की बहुत कमी है अब A यह जो A vector है जो X axis से अंगल बना रहा है यह बीटा है यह गामा है यह समझना गया अलफा बीटा गामा यह 3D angles है अब समझना रहा है यह figure समझना रहा होगा अब आप बोलोगे ज़रूरी थोड़ी है कि यह first octant में ही हो X positive हो सकता है यार यह vector ऐसे हो हो सकता है यह vector ऐसे हो ऐसे भी तो हो सकता है vector यह XYZ coordinate है यह नीचे नीचे point कर रहा है XY से नीचे जा रहा है यह vector हो सकता है तो in that case यह alpha हो जाएगा यह beta हो जाएगा alpha with x axis, beta with y axis और इसके साथ एक optius angle बनेगा 90 से बड़ा एंगल बनेगा 90 से बड़ा एंगल बनेगा बिलकुल बनेगा पर यह एक चीज़ तुम falls ना एक चीज मैं चीज है जैसे अगर तुम्हारा वेक्टर यह होता इसमें question क्या बनता है वो तुम्हें सम्झाना बहुत important है इसमें question क्या बनता है वो समझाना बहुत important है let's say अगर तुम्हारा vector xy plane पर ही है अगर तुम्हारा जो vector है वो इसी plane पर है let's say यार यहाँ पर angle 45 बना रहा है यहाँ पर 45 बना रहा है तो obvious ही बात है इससे 90 बनाएगा इससे perpendicular होगा वो अगर इस plane पर होगा तो इसके perpendicular होगा वो vector अगर यह xy direction में है ठीक है तो वही वाली चीज़ होती है कभी-कभी आपको ऐसा question दिया जाता है जहाँ पर vector का angle आपको एक axis से पता होता है दूसरा axis से पता होता है तीसरे से निकालना होता है तो आप कैसे निकालते हो तो वह बहुत अच्छा questions होते है मैच में आते है majorly physics में नहीं आते है वह सवाल बट स्टिल मैं आपको यहां पर बता दूंगा ठीक है ना वह तो बुछ flaunt करने वाली बात होती हो कर देंगे अपन है न खाली अब जल्दी से देखो यह किल्या विजुलाइजेशन देख लो किल्या विजुलाइजेशन देख लो यह तुमारा एक्टर रहे है यह एक्स्य जड को पॉइंट कर रहा है यह जो एंगल बना रहे है ठीडी एंगंगल ज अलफा-बीटा-गामा वीदध अब देखो, मैं तुम एक चीज बताता हूँ, जो शायद तुमने 2D में पड़ी थी, है न, यहार इतने में ही करना पड़ेगा, तुम यह ब्लैक स्क्रीन ले रह units, तो 2D में क्या पढ़ा था तुमने 2D में तुमने पढ़ा था ध्यान से देखो 2D से जो 3D कर लेना वही असली सिखंदर होता है पट तुम लोगों को don't worry I will help you out throughout तो यहार यह 2D में एक vector हुआ करता था जो angle theta बनाता था x axis के साथ इसको तोड़ना मैंने तुमें सिखाया था अब मैं vector को 3D में तोड़ना सिखंगा 3D diagonal से तोड़ना सिखंगा 3D diagonal से तोड़ना बहुत important है vector को तो यहार यहार तुम इसकी परच्छाई यहार देख लेते थे और z axis पे तो इसकी परच्छाई 0 होगी z axis पे इसकी परच्छाई तो 0 होगी समझ गया ना क्योंकि यह यह xy plane पर ही है vector यह xy plane पर ही है vector तो मैंने क्या बोला जल्दी से देखो if this angle is making this तो मैं इसको तोड़ सकता हूँ तो यह मेरा किता हो जाएगा यह वाला component हो जाएगा अगर मिछे इसको तोड़ ना हुआ तो यह हो जाएगा मेरा v cos theta और यह वाला किता हो जाएगा v sin theta बट अब तुम cosine से ही तोड़ो cosine strics हर जगे लगाओ कोई problem नहीं है यह angle किता हो जाएगा 90 minus theta ठीके तो यह वाला किता हो जाएगा v cos of 90 minus theta तुम cosine strics दोनों जगे लगा रहे हो दोनों जगा तो actually यह देखो v sin theta यह ना यह मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ v sin theta तो अब मैंने क्या बोला इस vector को तुम किसी भी vector को तुम अगर तुमें दो perpendicular directions में तोड़ना है तो तोड़ सकते हैं यह ना v cos theta v cos of 90 minus theta तुम क्या करते थे cosine strics v cos theta दूसरा वाला v sin theta इससे भी v sin theta ही आ रहे है इससे भी v sin theta ही आ रहे है कितने लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई तुम maths में भी बड़े खुश रहोगे मैं सच बता रहा हूँ जब तुम maths में जाओगे तो दूआओं में याद रखना सच बताने यह चीज़ याद रख लो कभी भी problem नहीं आएगी तुमने दोनों जगे cosine strics कर लिया cosine strics doesn't exist Google search करने ना यह हम नहीं पढ़ा हम नहीं पढ़ाया तुम्हें वी cos theta यह क्या है वी cos 90 minus theta पहले तुम क्या करते थे वी cos theta दूसरा वाल वी sin theta अभी वैसे याद रखना दो में तोड़ना है वी cos theta वी sin theta हो जाएगा बट यह क्या है वी cos of 90 minus theta है अब मैंने यह क्यों बताया इसका एक reason है इसका एक reason है क्योंकि अब तुम्हारे लिए बहुत simple हो जाएगा अब एक 3D vector को अगर तुम्हे alpha, beta, gamma के हिसाब से तोड़ना है तो यहाँ पर तोड़ो V cos alpha, V cos beta, V cos gamma तीनों में तोड़ लिया, तीनों सोचो एक 3D diagonal से एक 3D diagonal से तुम्हें तीनों sides of cuboid निकाल लिये, एक 3D diagonal से तुम्हें तीनों sides of cuboid निकाल लिये, can it be so awesome, yes it can be so awesome, यह बताना चाहता था हमें यह बताना चाहता था, अब देखो यही चीज़ अब मैं तुम्हें फिर से बताता हूँ, अब यहाँ पर 3D में देखना बहुत मज जाएगा projection, projection तुम निकालोगे, projection तुम निकालोगे, यह 3D diagonal है, what is this, this is a 3D diagonal of a cuboid, यह language मेरी थोड़ी different है, क्योंकि मैं थोड़ा visual इंसान हूँ, यह तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा, तुम्हें यह पता है कौन सा cuboid है, यह कौन सा cuboid है, जब तुम 3D यह हाँ, यह यह वाला यह cosine sticks से निकालो, cosine sticks से निकालो, अब बताओ, AX is A cos alpha, cosine sticks लगाओ तुम, 3D में cosine sticks लगाओ, cosine sticks लगाओ, जल्दी से, A cos alpha, A cos beta, A cos gamma, बात समन मागी, A cos alpha, A cos beta, A cos gamma, जो बच्चे अभी भी follow नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए, उनके लिए यह, कि अगर यह x axis है, और यह इनका vector है, x axis पर यह vector, अभी खाली x axis और इस vector को देख रहे हैं, zy भाड में गए, yz भाड में गए, यहाँ पर angle किता है, alpha, तो आपने क्या बोला, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, आपने बोला, क्योबाइट का यह वाला side क्या होगा, आपने बोला, यह x will be a cos alpha, cosine sticks, यह बात समझ में गई, अब आप बोल रहो, यही चीज मुझे y axis के साथ देखनी है, sir, y axis के साथ देखनी है, sir, चलो दिखाएंगे, कोई नहीं, अब y axis, अब मैं खाली इन दोनों को देख रहा हूं, पहले मैंने इसको इसको देखा, आप मैं इसको देखता हूं, सेम चीज, सेम नजरिया, अब मैं इसी vector को फिर से मैं ऐसे draw किया, थोड़ा सा differently करा है, और अब मैं यहां पर बोल रहा हूं कि यह मेरा, यह मेरा y axis है, ठीक है, अब इस y axis के साथ जो angle है, y axis के साथ जो angle है, वह बीटा, वह बीटा, अब एक बार देखते हैं, यहां पर इसका projection किता आता है, projection cos से आता है हमेशा, तो ay क्या हो जाएगा, ay will be a cos बीटा, आब इसको ऐसे देख लो, तो basically आप individually कर रहे हो, है न, a cos, यहां पर cos च्रिक्स कर दिया, a cos alpha, a cos बीटा, a cos gamma, तुम्हें आता है cos च्रिक करना, अब तुम खाली cos च्रिक करोगे, 3D म तुम्हें वैसे क्या है, वी cos theta, दूसरा, वी sin theta, vector को तोड़ना, ठीक है, और वैसे ही आप इसमें भी तोड़ लोगे, ठीक है, वैसे ही आप इसमें भी तोड़ लोगे, है न, यह, अब इन दोनों को draw कर रहा हूं, है न, ठीक है, अब आपने बोला, यह a vector है, यह आपने इसके साथ, जो मेरा angle है, वो मेरा gamma है, है न, और अगर मुझे इस पर, यह component निकालना है, तो यह क्या हो जाएगा, az is equals to a cos gamma, तो यह तीनों चीज़े समझ में आ गई, अच्छ, खच, खच, अब इसके बाद maths है, इसके बाद maths है, यह समझ में आ गई, खचक, यह समझ में आ सारा, cosine, direction, cosines, यह direction, cosines होते है, cos square, gamma, इसको L square भी कहते है, L, M, N, B कहते है, इसको L, M, और N भी कहते है, ठीक है, cos alpha, cos gamma है, इनको तुम L, M, और N भी कहते हो, है न, maths में तुम्हें बाद में सिखा जाएगा, यह क्या है, L square, plus M square, plus N square, ठीक है, यह चीज़ 1 के बराबर होती ह है, L क्या होता है, cos alpha, cosine of the angle, cosine of the angle made with the x-axis, यह direction cosine हो गया, एक direction cosine, दूसरा direction cosine, beta, cos beta, cosine gamma, यह तीन direction cosines होते हैं, यह वाले, हैना, यह direction cosines होते है, cos alpha, cos beta, और cos gamma, यह होते हैं, direction cosines, इनको L, M, और N भी कहते हैं, खाली cos को, ठीक है, और अब तुम्हें एक चीज़ पता है, अब त द्यां से सुनना, द्यां से सुनना, यह बहुत जादा important है बचो, ठीक है, अगर मैं यहां से, cos square, cos square alpha, plus cos square, beta, यह important होता है, प्लस cos square gamma, को निकालो, तो क्या आएगा, तो क्या आएगा, जल्दी से बताओ, L square plus M square plus, तो यहां से मेरा आगया, cos alpha क्या आया, मेरा, जल्दी से ब देखो, यह आजाएगा, मेरा AX square, by A square, और यह क्या आजाएगा, मेरा AY square, upon A square, plus यह क्या आजाएगा, AZ square, upon A square, फिर इसके बाद क्या आजाएगा, यह आजाएगा, AX square, plus AY square, plus AZ square, upon A square, पेटा, A क्या था, याद करो, A की लेंथ अपने निखाली थी ना, पहले, magnitude of A, यह क्या होता है अब तुम्हें क्योंकि पता है यह चीज क्या है यह चीज क्या है तो तुम इसमें लिख दोगे न इस इस सब् र्मार फ्लस क्यों स्कूर अफिसका स्कूर करोगे तुम यह चीज स्कूर वाइए। प्लस एवाई स्क्वेर प्लस एज нуж六्त सवर्फ कोई आगा तो इस सब्सकेश क्यों स स्वतिए कि कॉज स्कूर pinधा इप्लस the scientific calculator if you want if you can use the scientific calculator if you want मैं इस पर एक बहुत ही बहतरीन सवाल तुम्हें दे रहा हूं एक 3D एक सवाल जो तुम्हें वैसे बाद में देखने को मिलेगा ये एक 3D vector है ये 3D vector है ठीक है ये 3D vector है इस vector को मैं V vector बोल रहा हूं मैं बोलता हूं कि this is making an angle of 45 degrees with this axis X axis Y axis इसके साथ 45 बना रहा है और इसके साथ P 45 बना रहा है इसके साथ 45 बना रहा है इसके साथ 45 बना रहा है तो इसके साथ क्या बना रहा होगा यह तो बहुत simple question हो गया और सर 45 के लिए तो यह हां तुम एक्षली देखोगे ना तो सिम्त ईहाईगा अब, यह निकालना ना तो तुम्हारा cos2 45 degrees plus cos2 45 degrees plus cos2 gamma equal to 1 तो यह तो cancels हो जाएगा तो cos gamma equal to 0 आजाएगा cos2 gamma 0 तो gamma 90 degree आजाएगा यह तो simple example हो गया यह तो simple example हो गया बट अब मैं तुम्हारे दिमाग के कपाट खोलने की कोशिश करता हूँ मेरी बात ध्यान से सुनना यह y है यह x है यह z है अब अगर मैं तुम्हें बोलू कि if a vector makes equal angles है ना अब यह सुनना यह बहुत अच्छा question है यह आ सकता है if a vector makes इसको बहुत प्यार से सोचना बिल्कुल ऐसे जा रहा है खचाक ऐसे जा रहा है खचाक if a vector makes equal angles equal angles with the x y z axis हो सकता है न बिल्कुल ऐसे इसके जाधा pass नहीं इसके जाधा pass नहीं बिल्कुल equal angle बना रहा है equal angle मतलब a, a, cube बन रहा है cube बन रहा है तो उसका क्या angle होगा x y z axis के साथ तो इसका क्या angle होगा x y z axis के साथ यह बहुत अच्छा question है बताओ देखते कौन कर पाता है इसको तो फिर इसका answer क्या होगा जल्दी बताओ कोई बता सकता है इसका answer क्या होगा है इसका answer क्या होगा what will be the answer in this case क्या answer होगा अगर यह सारे एंगल बराबर है निकाल सकते न सारे एंगल आलफा लेलो cos square alpha, alpha is equals to beta is equals to gamma हो गया न तो बिसिकली यह हो जाएगा इकुल टू 1 तो कॉस अलफा किता हो जाएगा 1 by root 3 और यह acute angle ही होगा तो कॉस inverse 1 by root 3 है calculator से निकाल लेना radian में या degree में यह क्या आता है यही आ रहा है के सबका जल्दी से बताओ यही आ रहा है बहुत सारों को लग रहा होगा ऐसे थोड़ी होगा समझ में आगे 60 degree नहीं है 60 degree नहीं है मेरे दोस्त 60 degree नहीं है 60 degree नहीं है देख मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या किया मैंने मैंने क्या किया मैं तुम्हें वो बताता हूँ मैंने यह cube बनाया ठीक है मैंने यह इसा बनाया कि यह a, a, a है ना बोल रहा हूं यह मेरा वह vector है ठीक है सेम forces लगा रहे हो a, a, a तो अब भीसी बात है यह बिल्कुल सेम एंगल पर जाएगा अगर सेम एंगल बनाएगा x, y, z से सेम एंगल बनाएगा XYZ से मैं तुमसे ये वाला एंगल पूछ रहा हूँ ये वाला एंगल फिर ये एक 3D में एंगल फिर ये वाला एंगल ये सारे बरावर होने चाहिए है ना मैं तुमसे ये नहीं पूछ रहा मैं तुमसे ये नहीं पूछ रहा कि यह xy plane के साथ किता अंगल बना रहा है xy plane के साथ अंगल डिफरेंट होगा xy plane के साथ अंगल डिफरेंट होगा समझदो मेरी बात अब जैसे यह xy plane ने, plane के साथ angle नहीं पूछ रहा मैं, मैं तुम्हें x-axis के साथ angle पूछ रहा हूँ, ठीक है, अब जैसे यार समझो, यह x और y-axis है, और यह z-axis है, तो मैं तुम्हारा इस plane के साथ angle नहीं पूछ रहा है, मैं इसके साथ अलग angle होगा, इसके साथ अलग होगा, इसके साथ अलग को एह और यह सकते हैं यह in the ces after- chairman फिर तो ही मैं और एक्ष सवाई प्लेन अठाई च्य को यह सकते विद्यों शाख आ रहे यह त्हां दो देख सकते किसहते है कि यह से शाद 45 डिग्री हा रहे है वाट दि कुछ इसा हा रहे है मज़ा रहे ठीके ठीके बताओ दिमाग हिल गया दिमाग हिल गया मतलब देखो यार तुम्हें practical सीखना है यार यह सब बखवास है you should hate all these things यह अक्षर तुम्हें hate करना है बड़ तुम्हें पता है कि यह एक important relation है cos square है na cosine direction cosines का squaring and adding से बनाना चाहिए अब चलो इनको कर अब जल्दी से यह magnitude 4 direction लिख दिया बहुत अच्छा लिखा जबना इसको कैसे लिखेंगे उपर वाय डिरेक्शन में ओके विलॉसिती वेक्टर रहो के विलॉसिटी वेक्टर क्या है यह 5 meters per second concert direction में है जे यह काफ डिरेक्शन में है ओकी यह कौन सा डिरेक्शन है नीचे माइनस माइनस यॉइ इसको लिखेंगे 10i इसको लिखेंगे 5j किसको लिखेंगे minus 2 जे और फिर काइदे से यह भी लिखना चाहिए Newton यह meter per second है भाई और यह meter per second square है यह काइदे से लिखना चाहिए बट हम बाद बें नहीं लिखेंगे क्योंकि हम for granted ले लेंगे हम जानते हैं हम ले लेंगे हम सब ले लेंगे उसके बहुत सारे reasons हैं क्योंकि हम जब problem solve करते हैं तो जीए में हर चीज लिखने की जरूत नहीं है step की marking नहीं होती है ठीक है तो जब solve करोगे तो तुम normally लिखोगे है ठीक है आगे बढ़ते हैं अब जल्दी से बताओ इस force को कैसे लिखोगे अब दो force लगा रहे है तुम्हारे उपर एक 5 लगा रहा है कोई यह-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y-y ठीक है, एक यहाँ लग रहा है, एक यहाँ लग रहा है, ठीक है, चलो इस force vector को लिखते हैं, इसको f1 बोल दो, इसको f2 बोल दो, दूसरा सवाल है न, यह minus x direction में है, तो minus 50 i cap, minus 50 i cap, minus 50 i cap, plus 45 j cap, यह न सारे vector, यह vector sum है, अब तुम निकाल सकते हो, काई दे से, किता force लग रहा ह और ये 30k cap, प्लस 30k cap प्लस 30k cap अब तुम बोलोगे यार net force कितना लग रहा है sir अब तुम बोलोगे net force कितना लग रहा है तुम इसका magnitude निकाल सकते हो न ये 2D, 3D में जैसे भी लिखा है, F1 क्या आएगा under root of 8 square प्लस 5 square, अब काईदे से तुम ये भी कर सकते हैं 8 यहाँ पे लग रहा है, 5 यहाँ पे लग रहा है rectangle loss से निकालते हैं, अब तुम्हें पता है 3D में कोई vector दे रखाओ 3D में कोई vector दे रखाओ, उसकी length कैसे निकालेंगे 3D या 2D में, I cap, J cap में लिखा है कोई vector, उसकी length कैसे निकालेंगे under root of this square plus this square है ना, तो वो 5 square याँगा minus 5 का भी वही हो जाएगा, ठीक है ना minus 5 का भी वही हो जाएगा, इसको ऐसी लिखो कोई problem नहीं है, क्या रहा है, minus 5 का whole square, तो जो भी आए वो आगया इसमें भी अगर कोई बोलेगा इसका magnitude निकाल के बताओ, अब में निकालूंगा नहीं पर बता देताओ, minus 50 का whole square वो 50 square लिखो या minus 50 फरक नहीं पड़ता plus 45 का whole square लिखो, plus 80 का whole square लिखो, जो भी आए वो आए, यह 3D में एक वेक्टर है, यह ना, resultant force क्या लग रहा है, बार-बार थोड़ी चित्र बनाएंगे बार-बार थोड़ी दिखाएंगे कि क्या IR ऐसे करना है वैसे करना है, कोई नहीं, जल्दी जल्दी करना है, ठीक है अब जल्दी से बताओ, represent the following in pictorial format, अब आपको बता रखा है, XYZ direction यह है इसको आप picture में कैसे draw करोगे चलो, force वैसे मजा नहीं आता किसी एक body पे लगाते तो मजा आता है, ठीक है यह body है, इस पे कितना force लगाना है minus 12 Newton, है ना, तो यह देखो 12 यहां होता, 12 Y cap यहां होता है, यह minus 12 Y cap है तो basically यह यह लगा दिया, ले लो 12 Newton, drawn, done, done done, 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 ठीक है ओके, यह क्या है 12 Y cap ठीक है, इसमें यह draw करके बताओ, 12 Y cap Y, Y में, Y में 12 Newton ठीक है, 12 Newton खुश, हो गया, done next, अब यह draw करके बताओ, अब यह draw करके बताओ everyone, एक यह एक यह, है ना, तो चलो एक figure draw करते है इसमें क्या है, यह X है, यह Y है X में तुम्हारा लग रहा है 2 Newton ठीक है, Y में minus Y में तुम्हारा लग रहा है 10 Newton तो बहुत अच्छे से बना दिया यह बन गया 10 Newton, तो यह इसको represent करता है ठीक है, अब थोड़ा इसको देख लेते हैं अब थोड़ा इसको देख लेते हैं इसको देख लेते हैं तो यार अब इस पर अपन क्या करेंगे यह body बनाई यहाँ पर minus 5 in the eye cap direction मतलब यहाँ पर 5, 5Y होता है, minus 5Y है ठीक है, तो यार इसको मैंने बोल दिया 5 Newton यह 8, 8 थोड़ा बढ़ा है 8 यहाँ पर 8 Newton, इनका magnitude निकाल सकते हो, यही से निकाल लो, यह बनाने की ज़रूत नहीं है अब यही से magnitude निकाल लो, यहाँ से magnitude निकालते तो क्या होता, under root of this square plus this square, rectangle को complete करके इसको भी rectangle करके, under root of 8 square plus 5 square, बट यहर इसको लंबा है, तो तुम बोलो के, ओ, तुम्हें force निकालना है या, तुम्हें mod of force निकालना है, इसकी length निकालनी है, इस vector की length निकालनी है, यह क्या होगा 10 square plus 0 square, j वाला नहीं है, k वाला नहीं है, तो 0 square देखो 10 आएगा, यह तो दिखी रहा था 10 है, अब यह 2i क्या, प्लस 4j क्या, एक्सेलरेशन, यह mod of acceleration निकालना है, अंडर root of this square plus this square क्या हरा है, 16, root 20 4, 4 into 5, 2 root 5, 2 root 5, है ना, 2 root 5 newton, meters per second square, velocity, velocity, यह mod of velocity क्या होगा, अंडर root of 3 square plus 4 square, plus 5 square, 3D में है, है ना, इसका square plus इसका square plus इसका square सबकुछ अंडर root में, 3D diagonal की length है, जो एक ऐसा cuboid, जिसकी length 3, 4, 5 है तो उसका 3D diagonal इतना होगा, है ना, rectangle है, 2 और 4, उसका diagonal क्या होगा, यह होगा, है ना, यहापे 5 root 2, 5 root 2, meters per second, done, done, आगे बढ़ते हैं, good good, good question, अब यह एक अच्छा question है, अब आपको बोला है कि आपको बताना है, यह एक vector दे रखा है, V vector, क्योंकि इदे को vector लिखना ज़रूरी था, क्योंकि I cap, J cap, K cap लिखा है, find the value of C, find the value of C, if this is a unit vector, if this is a unit vector, वो बोल रहा है कि यह एक unit vector है, है ना, V is a unit vector, मतलब V की length, V की length या magnitude 1 के बराबर है, no unit as such, मतलब meter per second कुछ नहीं है, it is a unit vector, मतलब cap लगा सकते थे महाँ पर, हैना, cap लगा सकते थे, तो मतलब इसका mod 1 है, no one meter per second, one meter per second, it's a unit vector, रिलकुल, one unit का without any magnitude, बट वो important नहीं है, one है, तो इसकी length क्या होनी चाहिए, इसकी length 1 होनी चाहिए, तो इसकी length को one करने के लिए, सबसे पहले आप यह लिखोगे, यह क्या है, यह ना, यह क्या है, V is equals to under root of, 0.6 square, plus 0.8 square, यह तो C 0 हो जाएगा, क्योंकि आर यही one हो गया, यही चीज़ बन हो जाती है, 6 से 10 का triangle ही है है न, is equals to one, तो अब देखो, one plus C square is equals to one, C is equals to zero, next question, ठीक है, how to resolve vectors, I hope यह बात तुम्हें पता है, how to resolve vectors, यह बात पता है, forces से देखते हैं, यह तो तुम्हें बहुत बार पता रखा है, बढ़ फिर से बताएंगे, how to resolve, और तोड़ना vector, vector को तोड़ना, vector को तोड़ना, ठीक है, everyone, killer visualization, देखो जल्दी से, एक vector है, यार इस vector को मैं V vector ही बोल देता हूँ, चलो, कोई problem नहीं है, V vector ही बोल दिया, इसको कैसे तोड़ोगे, कच, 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 2 में तोड़ूँगा मैं, मैं बोलूँगा यार, यहां पर, V cos theta, दूसरा वाला, V cos 90 minus theta, 2 में तोड़ सकते हैं, 2 orthogonal या perpendicular direction में तोड़ सकते हैं, यह तोड़ दिया, V cos theta, V sin theta, ठीक है, तो यार, इस vector को मैं कैसे लिख सकता था, इस vector को मैं ऐसे लिख सकता था, V cos theta i cap plus V sin theta j cap, ऐसे लिख सकता था मैं, है न, forces मैं ऐसे समझ वाता है, एक force लग रहा है, मतलब यह और यह लग रहा है, इसलिए यहां जा रहा है, बढ़ displacement में थोड़ा अलग तरीके से देखना पड़ता है, displacement में मैं क्या करता हूँ, इसको यहां पर shift कर देता हूँ, इसका मतलब क्या है, मैं तुम्हें बताता हूँ, अब तुमने क्या क्या, इसको तुमने बोला, क्यार तुमने यार यह displacement क्या, फिर तुमने यार ये displacement किया ये तो velocity ले लिया, मुझे actually force लेना जी था चलो इसको displacement ले लेते है इसको displacement ले लेते है तो मैंने बोला यार पहले में x गया या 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 ना s या तो मैं s को बोल देता हूँ यार ये क्या हो जाएगा मेरा ये भी mathematically तुम्हें पता है mathematically ये क्या होता है mathematically अगर ये side s है तो यार ये हो जाएगा s cos theta displacement किया फिर तुमने s sin theta displacement किया, तो तुम लिख सकते हो what is s vector it is s cos theta displacement in the i cap direction पहले तुम यहा गए plus s cos theta in the j cap direction सही है है ना, सही है, तोड़ सकते हो तुम ऐसे ये तुम्हें already आता है हाँ, हाँ इसका देखो, ये f e आ रहा है ये ना, तुमने इस vector को तोड़ा कच-कच-कच-कच, तोड़ दिया तोड़ दिया, अब देखो, क्या ये f e आ रहा है हाँ, इसको आपने ये करके देखा ये f cos theta i का, plus f sin theta j का पाया magnitude ये ही आ रहा है, f cos theta का whole square, plus f sin theta का whole square f square into c square plus s square, which is 1, हो गया, काम खत्म, f ही आ गया, वही आ गया सही बात है clear है, सब कुछ simple है अब देखो, ये सब simple है चीज़ है अब ये तुम्हें फालतों में पढ़ाते हैं, horizontal component plus vertical, रठा आ देते हैं क्यों अगर एक 2D में, ये 2D के लिए 2D में, एक vector xy में है तो तुमने एक ये तोड़ा, एक ये तोड़ा तो what is the magnitude of the vector, इसको ऐसी learn कर लो magnitude, under root of this square plus this square अगर आपने इसको तोड़ा अगर आपने इसको तोड़ा, f cos theta और f sin theta में तो आपका horizontal component होगा एक vertical component होगा, उन है ना, उन दोनों का squaring and adding, squaring and adding under root में, है ना, आपको देदेगा magnitude of the vector, into d अब चले, question करते है, एक 100 Newton force लग रहा है, इसको ध्यान से देखो, जल्द जल्दी करेंगा speed, speed चाहिए है अपनको, हमरे बास time नहीं है speed चाहिए, अब देखो इसको, जल्दी से देखो ध्यान से, अब यहार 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 तुम्हारा कितना force लग रहा है, 100 Newton force लग रहा है, वीडियो को like करते रहो यार बच्चों, देखो बहुत महनत करें हम लोग और आपके एक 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 लाइक से ना, एक एक उने like के आपके session को, है ना, तो हमें भी अच्छा लगता है, टीम को भी अच्छा लगता है, मेरे लिमत करो यार, उनके लिए करो, जो इतना सारा लोग कर रहे हैं, हम तो वैसे भी आर, face of the channel बनके बैठे हैं, इतना सब कुछ कर रहे हैं यार, पूरी lime light हमें मिलती है, बड़ तुम्हें पता है actually में महनत वो लोग करते हैं जो पीछे बैठ के आपके लिए hope करते हैं कि यार, they are doing it, और मैं बतानो किसी दिन सब को लाऊंगा मैं सामने, and definitely यार, एक अच्छे method से लेके आऊंगा सामने, and this will happen understand, this will happen, yes, आई है अच्छाई अच्छाई लानी पड़ेगी, हर सिस्टम में अच्छाई बुराई दोनों होती है, हर अच्छे, चाह haciendo अच्छा सिस्टम होया, जा कितना ही बुरा सिस्टम हो बहुत बुरे सिस्टम में भी कुछ अच्छाई होगी और बहुत अच्छे सिस्टम में भी कुछ बुराई होगी यह होता है बट अगेन हमें इंशोर करते रहे ना चीए हमारा रोल ही होना चीए कि हम अच्छाई को बढ़ा है ठीक है सही बात है आगे बढ़ते है अब जल्दी से देखो यह force लग रहा है at an angle of 37 degrees तूट जा भाई यह किता टूटेगा 100 cos 37 ठीक है और यह तूटेगा 100 sin 37 degrees मैंने बोला यार मुझे यह vector नहीं चाहिए मुझे यह दोनों चाहिए खुश हो जा भाई ठीक है हाँ तुझे पता है 1037 अब तुझे पता है ट्राइंगल 345 का है पता होना चाहिए कि मैं 37 कितना होता है Stop SUN 37 27 23 5 5 637 5000 एला Michigan एक यह पता होना चाहिए और पर जोषप 53 हो जाएगा यह साइन 53 हो जाएगा है नट कितना फर्टी से बताओ यह यह आपका ठोड़ा बड़ा ओगा तो यह rég纪र्श्टी और यहіч और मैं fx बोल दूँ इसको मैं fy बोल दूँ वर्टिकल ओमिनेंट तोड़ दिया देख लिया fx क्या है और यह fx 80 तुम्हें के निकालना था वर्टिकल ओमिनेंट 60 is the correct answer आगे बढ़ते हैं यह सही बात है अब दूसरी चीज़ है अब क्वेशन उल्टा है उलट पुलट कर दिया question को उलट पुलट कर दिया question को question में इन्होंने बोला question में इन्होंने बोला यही resultant vector है यही बाप vector है इस पर लिख दो बाप यह बहुत important है यह बाप vector है यह resultant vector है यह बच्चा है इसका जब बाप को तोड़ते हैं तो दो बच्चे निकलते हैं बाप को तोड़ा तो यह लगाओ या यह दोनों लगा दो है ना वेक्टर को तोड़ना तुम्हें आता है अब तुमने एक चीज़ रिलाइस के यहां पर 60 तो तुम बोईचा है तुम बोरो के बहुत सहीए बहुत सहीए जब हम इसको तोड़ते हैं जब हम इसको तोड़ते है तो दो मिलते हैं एक दे रखा श्में से तौ तो आपने बुला है यह क्या होगा? यही चीज 60 के पराबर given है और यह हो जाएगा F sin 30 degrees F sin 30 degrees तो basically तुम्हें यह दे रखा है कि Fx या F cos 30 degrees यह देखो बाप वेक्टर का एक component तुम्हें 60 given है अब यह गधापंती मत कर देना 6 cos 30 degrees is equal to F नहीं, F cos 30 degrees is equal to this इसका एक component, इसके दो component तोड़ो F cos 30, F sin 30 यह F cos 30 60 के पराबर given है काम खतम है, काम खतम है cos 30 क्या होता है, root 3 by 2 यह क्या आएगा 60 F किता आएगा 120 by root 3 कोई option नहीं है क्योंकि नीचे हम irrational नहीं रखते हैं तो यह किता आगया 40 by, 40 root 3 40 root 3 is the correct answer आगे बढ़ते हैं Next What is vector, what is the triangle law of vector addition अब बहुत सारे बच्चे सोच रहोंगे नमो सुरह भी के बहुत अच्छी थियोरी बताएंगे मसा आ जायेगा, यह हो जायेगा, वो हो जायेगा कुछ नहीं होने वाला रद्दी चीज़ है रद्दी, रदड, कूडा, कच्रा कुछ नहीं है, तुम्हें अलरडी आता है triangle law is nothing, बट IQ vector IQ तुम्हारा इतना अच्छा हो चुका है क्योंकि मैंने तुम्हें वो सब चीज़ें पढ़ा रखी है इसको तुम displacement से सीखोगे displacement से सीखोगे तुमने एक displacement लिया द्यान से देखो, तुम यहाँ पे थे तुमने एक displacement लिया, ये वाला पहले A लिया, फिर B लिया तुम इस route से गए, तुम यहाँ पे पहुच गए तुम यहाँ पे पहुच गए, तुमने जंडा भी बना दिया ये तुम्हारा final है ये initial था, ये final था अब ये एक तरीका होगया, ये भी एक तरीका होगया या तो यहाँ से जाओ या तो यहाँ से चले जाओ खीक है, A displacement लिया फिर B displacement लिया, तो resultant क्या होगा R, इससे एक triangle बन रहा है इससे एक triangle बन रहा है, तो इससे क्या लिख सकते हो तुम इससे तुम क्या लिख सकतों मेरे साथ साथ बोलो displacement A vector displacement A vector plus displacement B vector gives me what यह मुझे क्या देता है यह मुझे R देता है यह तो मैंने बहुत असानी से इससे समझ लिया एक बार सब लोग बोल तो so that I can do a vibe check vibe check यह ना vibe check नहीं vibe vibe एक चीज होती है आज के लिगा नया term है vibe check कि यार मैं जो पढ़ा रहा हो वो तुम्हें तुम्हारे दिमाग में घुसरा है नहीं घुसरा यह चीज़ समझ में आ गई तुमने एक displacement लिया पर तुमने दूसरा displacement लिया तुम्हारा resultant तो यह है ना तो तुमने क्या बोला A plus B is equals to R A vector plus B vector यह vector sum है है ना तुम यह नहीं बोल सकते है तुम यह नहीं बोल सकते है कि R is equals to A plus B यह गलत है यह गलत statement है क्योंकि तुमने बोला इसकी length is equals to इसकी length plus इसकी length नहीं इसकी और इसकी तो इससे जादा होगी ना यह तो triangle का basic rule होता है यह बात समझ में आ गई तो बहुत अच्छे हो तुम बहुत अच्छे हो तुम आपको ही मुझे बोलता कि नमो सर मेर को एक confusion है मैंने यह लिया A displacement लिया फिर मैंने यह B displacement लिया फिर मैंने यह C displacement लिया यहाँ पर मेरा net displacement 0 हो गया भाई सही बोला तू सही बोला अगर से मॉडर में तो यही इनीशल है यही फाइनल है net displacement 0 है तो तू displacement अपने आपको बोल एडिस्प्लेश्मेंट लिया मैंने इसको देख देखके इसको देख देखके बी displacement लिया मैंने, फिर C displacement लिया मैंने, क्या मिला मुझे, क्या मिला मुझे, वहीं पर आके रुग्या मैं, साला 0, it's a null vector it's a null vector but actually, अगर देखा जाए A plus B vector C को algebraically, यहाँ पर लेके जाओ minus C vector, actually काईदे से R क्या था R ये था, इसका opposite ये था R, ये opposite vectors है न, ठीक है, तो ये null vector ये basically कुछ नहीं है, displacement का IQ है, अब इसको ये लोग इसको ये लोग इतना honor करते भाल तूमे, do you know the triangle law आज की बाद कोई आएगा न, तो उसको मन में थपड़ मार देना do you know the triangle law, I say you know what is the triangle law, मुझे definition पता है ये घटिया definition इसकी, घटिया definition तुम्हें weak बनाती है ये definition when two vectors of the same type displacement displacement, when two vectors of the same type are represented in magnitude and direction by two sides of a triangle, taken in a certain order है न, taken in a certain order then the resultant is the third side, taken in the opposite order है न, ये ऐसा है, तो ये ऐसा है है ये anti-clockwise है, तो ये clockwise है ठीक है, समझ गे मेरी बात ये, ये है triangle law इसी को अंग्रेजी में लिखा है यो जो चीज मैंने यहाँ पर इत्ती असानी से लिख दी, उसी चीज को अंग्रेजी में लिखा है is this clear, is this clear बच्चो है न, अब मैं तुम्हें कुछ नहीं बोलूँगा तुम अपने दिमाग को use करना start करो भाड़ में जाओ, भूल जाओ उस triangle law को अब मैं तुम्हें एक चीज बताता हूँ द्यान से देखना मैं कुछ ऐसे randomly बना रहा हूँ मैं कुछ randomly बना रहा हूँ x l o, o नी, o null vector लगता है इसको p कर देता है, ठीक है अब बताओ इसमें से कौन से resultant vector है तुमारा IQ चेक कर रहे है बताओ, इसमें से कौन सा resultant vector है बताओ, ये triangle बना दिया मैंने है ना, triangle बना दिया बताओ कौन से resultant vector है दिमाग लगाओ, थोड़ा तो दिमाग लगाओ है ना, देखो ना, मैंने क्या बोला था तुमें यह एक root है हाँ तुम ऐसे और ऐसे चले गए ल और पी में है ना हाँ यार यह इनिशल दिख रहा है तुम ऐसे गए और ऐसे गए तुम यहाँ पर पहुचें अल्टमेटली इनिशल और फाइनल यह resultant होना चाहिए भाई यह resultant होना चाहिए तो तुम क्या लिखोगे x vector is equals to L vector plus P vector इसलिए मैंने कुछ अलग ABC वो नहीं दिया था AB और R में तुम उल्टा सीधा बोल देता अगर मैं मैंने इसको बोला B vector मैंने इसको बोला C vector मैंने इसको बोला D vector यह मेरा इनिशल था यह मेरा फाइनल था अब मैं बोलता हूँ इनिशल से फाइनल यह मेरा resultant vector हो जाएगा देखो समझे इसको अब मैं क्या बोलूँगा A displacement लिया मैंने फिर B displacement लिया मैंने फिर C displacement लिया खचाक, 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 डी-displacement लिया मैंने, हुआ क्या भाई, इतना लेनी की क्या जुरूद थी, तू तो directly यही आ जाता, is equals to r, यह सही लिखा है तुमने, vector सब में लिखा है सही, यह नहीं लिख सकते थे, a की length, plus b की length, plus c की length, plus d की length, is equals to r की length, वो घटिया पा हो कभी भी तुम्हें कोई rectangle law, polygon law, कुछ भी बोले, क्या ले, क्या तुमारे मन में चलना चाहिए, displacement का IQ, vector का IQ, हम awesome है ओके, under this, under this scheme, we can learn two things, under this law, we learn two things, two more things, how to find the angle between two vectors, है ना, अब यह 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 भी सीख लो, दो vectors की बीच में angle कैसे निकालते है, how to identify the resultant vectors, यह दो चीज़े आप सीख होगे, how to find the resultant vector है, तो अब आप यह तो करी सकते हो, ना, दो vectors है, उनकी बीच का angle निकालना है, है ना, हमेशा ध्यान रखना, tail से tail मिलानी होती है, ताल से ताल मत बोलना, क्योंकि ताल हम उसमें यूज़ करते है, ताल is for music and ताल से ताल मिला जो गाना था, उसके लिए हम wave से wave मिलाते हैं, उस टाइम पे, वो बाद में बोलते हैं, ठीक है न, कई सारे बच्चे वो थोड़े से misguide हो जाते हैं, कोई problem नहीं है, tail से tail मिलाओ या head से head मिलाओ, सर से सर हैंना, समझ गए मेरी बात, है न, समझ गए, या तो सर से सर मिलाओ, या पैर से पैर मिलाओ, आपका ऐसे angle निकलता है, ठीक है, अब यार यह देखो, ध्यान से देखना, अब यहाँ पे, यह इसका tail है, यह इसका tail है, आप एक vector में क्या कर सकते हो, मेरे, सुनना, आप एक चीज़ कर सकते हो vector में, आप vector को उठा के यहाँ कर सकते हो, आप rotate नहीं कर सकते है vector को, ठीक है, आप इसको उठा के यहाँ पे रख सकते हो, अब अगर आपको इन दोनों का, है न, इन दोनों का आपको वो करना है, vector addition करना है, स्वरी, vector addition नहीं, इनके बीच में angle निकालना है आपको angle निकालना है तो आप क्या करोगे आप A को ऐसे as it is इसको move करो और B को move करके यहाँ पे लगा दो B को move करके यहाँ पे लगा दो ठीक है I hope आपको यह बात समझ मा गई आपने दोनों की tails को मिला दिया without rotation rotation allowed नहीं है rotation नहीं कर सकते है तुम translation कर सकते हो vector में तुम translate कर सकते हो इसको ऐसे ऐसे rotate नहीं कर सकते है इसको यहाँ पे आके ऐसे रख दिया खचाक खचाक हाथी की चाल चल सकते हो ठीक है इसको भी तुम ऐसे rotate नहीं कर सकते है इसको तुम ऐसे एसे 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 डirection नियो घाए तो यहां पर ले गए यहां पर ले गए यह उपकर करनी ऐए तो ओपर नीचे किसी गोले यह यह रख दिया फिर बड़ा वाल आंगल है न पिर आप यह चोटा वाल आंगल यह तो मैं होगा angle between A and B ठीक है बस यह याद रखना यह याद रखना अब तुम बोलोगे की अब तुम बोलोगे नहीं सर नहीं सर मैं तो head से head मिलाना चाहता हूँ ठीक है यह तो pull forces हो गया ना दो forces को pull कर रहे हो है ना यह angle पर अब इसी vector को मैंने translate करके यहाँ पर रख दिया होता अगर यह भी A vector कहला जा सकते है और इस B को मैंने यहाँ कर दिया यह ना B को मैंने ऐसे कर दिया ठीक है देखो ध्यान से ठीक है इसको ध्यान से देखो यह ना तब आप देख पा रहे हो है ना यह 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 B vector हो गया यह A vector हो गया यह B इसको ऐसे भी लिख सकते है head to head भी same angle मिलेगा head to head भी same angle भी sensor होगा और यह भी यह भी angle यह opposite वाला ही angle हो जाएगा अब यह सब पढ़ने की जरुत नहीं है छोट आंगल लेते हो देखो जीरो से 180 डिग्रीज वाला एंगल देते हो मतलब अगर दो वेक्टर दे रख हैं तो दिस इस दो एंगल दिस दो वेक्टर टेल से टेल जॉइन कर दिया यह वाला मत करना यह वाला करना चोटा वाला है ना आगे बढ़ता है अब एवरीवन आइडेंटिफाइद रिजल्टे ठीक है मैंने कुछ भी लेटर लिख दिया अब आप मुझे बताओ इन वेक्टर में रिजल्टेंट कौन सा है और इन में रिजल्टेंट कौन सा है यह अलग क्वेशन है तोनों का बताओ आंसर जल्दी से बताओ देखो और बताओ है ना जहां पर दो चीज़े टर्मिनिट कर रही है यहां पर दो नदिया मिल रही है यह फाइनल पॉइंट होगा ठीक है जहां पर दो नदिया मिल रही है इसको तुम फाइनल पॉइंट बोल दो और जहां से दो स्टार्ट हो रही है यहां पर कुछ भी नहीं इसको तुम इनिशल पॉइंट बोल दो तो तुम्हें द displacement, plus p, displacement, plus n, displacement, मतलब तुम इतना ही displacement, मतलब तू सिख Heil buzz to resultant displacement. ठीक है यहां पर भी दिख रहा है, और यहां आई हो गया यह हो गया नदिया मिल रही है, स्टार्ट हो रही है ठीक है एक रूट यह시간 एक रूट यह हो गया तो आप देख सकते हो एक्स प्लस हैं तो यार यह हो गया रिजल्ट इंट है एल और के रिजल्ट इंट है ठीक है क्लियर है आगे बढ़ते हैं लिख दिया सा लोगोंने मतलब मस्त हो तुम मतलब तुम समझ रहे हो तुम्हें वाइब मिल रही है नल वेक्टर देखो भाई नल वेक्टर सारे एक ही ओर्डर में ना सारे एक ही ओर्डर में अगर मैं इसको बोलता हूँ ए बी सी वेक्टर तो मैं क्या बोलूंगा मैं बोलूंगा मैंने डिस्प्लेस्मेंट लिया ऐसी चीज़ों मैं हमेशा डिस्प्लेस्मेंट मैंने बीडिस्प्लेस्मेंट मैंने C displacement लिया मैं कहींका नहीं रहा मैं कहींका नहीं रहा यहीं मेरा इनिस चलता में यहीपर आके ठीक है यहीं पर आके यहीं पर खतम हो गया इसका जिश्फॉफ हो एक ढ dor गैसारे से on erfahren अर तो इसमें क्या बोलोगे a plus b plus c plus d plus e plus f is equals to 0 but vector sum but vector sum ठीक है खाली है नहीं vector sum इनका 0 होगा क्योंकि a displacement plus v displacement plus d displacement plus e displacement plus f displacement is 0 displacement कोई भी एक point से start कर दो इसको initial बोल दो यही final हो जाएगा ठीक है displacement displacement iq vector iq best जल्दी से यहां पर बताओ angle कितना है angle कितना है what is the angle between p and q and q and r ठीक है p and q के बीच का angle कितना है यहां जल्दी से बताओ यहां पर आपको शाद दिखनी रहा होगा यह vector यहां पर ऐसे है यह वेक्टर यहां पर ऐसे है यह वेक्टर यहां पर ऐसे है आपको निकालना है पी और क्यू के बीच में पी और क्यू के बीच में तो पी को आप यहां पर लियाओ पी वेक्टर को यहां पर उठाके ला सकते हो और यह 90 डिग्री हो जाएगा तो हां यह नमो से 135 डिग्री कैसे हुआ मैं तुम्हें बताता हू 135 डिग्री कैसे हुआ R को as it is रहने दो R को as it is रहने दो ठीक है R को as it is रहने दो ये इसकी tail है इसको move करो ये जो Q था ना इस Q को move करके यहाँ पे लगा दो इस Q vector को यहाँ से उपर ले जाओ तो यार ये 45 डिग्री था ये तो नहीं चाहिए था ये क्या हो जाएगा 135 डिग्री इस तो दिग्या हाँ next question अरे यार ये head to head है ये head to head है बताओ क्या होगा इसका answer 143 डिग्री ये 37 दे रखा है F1 और F2 के बीच में angle is 143 डिग्री बट like I said कई लोगों को पसंद नहीं होता कई लोगों को tail to tail ही पसंद होता है तो वो बोलेंगे मुझे तो tail to tail मिलाना है सर मुझे मज़ा नहीं है इसमें कोई नहीं इसको यहाँ पे खसकाओ इसको यहाँ पे तुमने खसकाया ठीक है यह खसक गया इसको तुमने आगे खसका दिया इसको तुमने ऐसे भी बना सकते थे पिर तुम बोल सकते थे हाँ यह 143 डिग्री तुम्हें जैसे निकालना है वैसे निकालो जैसे तुम्हें खुशी मिले तुम्हारी श्द्धा ठीक है last question of the day last question of the day very good question थोड़ा high level question है जेएडवांस के question है I think so please verify कर लेना I think एडवांस में आया हुआ है जेएडवांस में आया हुआ है जेएडवांस में आया हुआ है और नोट शोर अबॉट दियर but I think इतस कम प्लीज को वेरिफाय करके बता देना जे एडवांस में कौन से साल में था पुर्णिमा मैम गला सुग गया है आपके पास वहां पर है क्या गरम पानी जो अपना होता है एक मिले बचो बिल्कुल सुग गया है खतम हो गया है हमें क्या ध्यान रखना परता अपनी वोक इसको पहले करेंगे मेठ वन मेठ तुम्हें शाद समझ में आया गा एक दम से मेठ टू पर तुम टाइम स्पेंड करना अच्छी नहीं अधाएगी रात को मेठ वन मेठ रखन करेंगे अपन ट्रैंगलल लॉस है त्रैंगल नाम का है हम अंगल मॐस्ट आप तुम करेंग ड B is perpendicular to A, है ना, तो basically resultant is perpendicular to A, very nice, ठीक है, and obviously बात है, A और B का resultant क्या है, और obviously बात है, यहां से तुमने यह चीज़ justify कर ली, A plus B, R के बराबर है, यहां तक सब लोग comfortable होगे, क्या यहां पर सब लोग comfortable होगे, और इसमें एक और चीज़ गिविन है, कि magnitude, and its magnitude is equal to half the magnitude of B vector, और एक और चीज़ गिविन है, कि जो resultant है, उसका जो magnitude है, R, मतलब without this thing, is B by 2, ठीक है, यह यह दोनों चीज़ से समझवा गई, यह चीज़े गिविन है, यह चीज़े गिविन है, और तुम्हें A और B के बीच का एंगल निकालना है, तो मुझे एक चीज़ बताओ, बच्चो, इस इससे एक ट्राइंगल बना सकते हो, और इससे यह पता चलिए है, यह एक राइट अंगल ट्राइंगल है, देखो, A, B और R का एक ट्राइंगल बने गई, ट्राइंगल लौक एसाब से, एक ट्राइंगल बनेगा, जिसमें R और A 90 डिग्रीज होने चाहिए, समझगे ना, R और A 90 डिग्रीज होने चाहिए, तो इससे पता चलिए है कि यह एक ट्राइंगल बनेगा, A plus B, A plus B is R, और फिर पता है, R इस परपेंडिकलर टुए है, तो मतलब राइट अंगल ट्राइंगल बनेगा, तो यह अब अच्छे से बनाओ, अब इस question को तुमने पकड़ लिया ह यह एक राइट अंगल ट्राइंगल बनेगा, यह समझा कि यह ऐसा बनेगा एक राइट अंगल ट्राइंगल अभी तुमने कुछ डाला नहीं इस पर, बट अभी तुम्हें पता चलिया इन दोनों से कि यार, हाँ यार, from these two I understood कि यह राइट अंगल ट्राइंगल बनेगा, everyone, is everyone enjoying, enjoy तो कर लो नहीं, अब तुम्हें क्या पता है कि R, R A के perpendicular है, ठीक है, R A के perpendicular है, ठीक है, तो तुमने क्या कि इसको चलो R बना देते हैं, इसको अपन R बना देते हैं, R vector, और A vector ऐसे बना देते हैं, A और B, A और B R दे रहे हैं, ठीक है, तो तुमने इसको बोल दिया, यह A vector है और तुमने बोला यार यह B vector है देखो हाँ समझ में भी आ रहा है now it makes so much sense इस figure को देखके मैं बहुत खुश हूँ यह state of mind आ गई अब अगर तुमारी यह state of mind आ गई अब इस state of mind के बाद अगली state of mind तुमारी ओनीचे है यह वाली अब इस state of mind पे लाने के लिए पहले तुमने यह बना दिया very good अब मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ मुझे निकालना है A और B का आंगल मुझे निकालना है A और B का आंगल मतलब मुझे यह वाल आंगल चाहिए यह वाल आंगल चाहिए दिख रहा है ना यह वाल आंगल चाहिए ठीक है इट हास टू भी और वैसे दिख भी रहा है कि ऐसी कुछ होगा 180 डिगरी तो नहीं हो सकता है ना दिख रहा है ना और तुम्हें यह रखा है यह B by 2 के बराबर है ठीक है कोई इशू नहीं है यह वेक्टर से आप चलो उनकी लेंथ लिख देते है बचो अब इस स्टेट पे तुम ऐसे आऊगे तो तुम्हें पता यह यह लेंथ किती है B by 2 यह लेंथ B by 2 है और यह लेंथ B है ठीक है यह लेंथ B है यह लेंथ B by 2 है किसी एक एंगल को थीटा ले लो इस एंगल को थीटा ले लो तो तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा पाई माइनस थीटा है यहाँ पर लिख दो A और B का है है ना आंसर इस पाई माइनस थीटा पाई माइनस या 180 डिग्रीज माइनस थीटा लिख दो B cos theta is A B sin theta is B by 2 sin theta is half theta is equal to 30 degrees मतलब very nice theta is equal to 30 degrees your answer is 150 degrees अब यह answer क्यों था A और B के बीच का यह answer क्यों था मैं तुम्हें बताता हूँ यह answer क्यों था यह answer क्यों था अब सुनना मेरी बात ध्यान से क्योंकि अगर यह B है मेरी जान अगर यह B है तो तुम A को यहाँ पर shift कर सकते हो A को तो तुम यहाँ पर भी shift कर सकते हो और अब यह tail to tail connect होगा है A को तुमने यहाँ पर shift किया यह angle किता होगा 180 degrees minus theta ही तो होगा 180 degrees minus theta is your answer क्या तुमने इसको conquer कर लिया बच्चों यह तुम सबको समझ में आ गया दूसरा वाला method मैं चाहता हूँ कि तुम develop करो उसे तुम अच्छे एक इंसान बनो गया You'll become a much smarter insan with a much higher IQ Are you guys ready? दूसरा वाला थोड़ा challenging है at this stage of time बट अगर मैं आपको यह 12th के end में बताता यह 12th start होने टाइम बताता है अब इसको हम forces से करेंगे यह थोड़ा सा यह थोड़ा सा और interesting है इसको हम forces से करेंगे It is the road less traveled इसको कोई ऐसे बताएगा नहीं कोई ऐसे करेगा भी नहीं Trust me, कोई नहीं बताएगा तुम देख लेना, check कर लेना हर कोई वैसे बता के नक्की कर देगा बट ऐसे नहीं किया ना तो तुम्हें रात को नींद अच्छी नहीं आएगी क्योंकि देखो तुमने ये सारी states of mind अभी achieve करी तुम यहां से यहां आए और फिर तुम यहां से ultimately जब तुमने question को crack किया तो तुमने बोला हाँ यार I have cracked this तुमारे ये state of mind आगे न दो ऐसे दात निकल रहे तुमारे अब यह ये state of mind की भी next level state of mind जहां पे न तुमारे बाल भी खड़ो जाएंगे तो बट उसके लिए बहुत important है I need to have your attention एक बार लिख दो mentally present in the chat box एक बार सब लोग लिख दो mentally present in the chat box नहीं तो comments में लिख देना कर कोई बाद में देखे दो mentally present चाहिए मुझे अभी mentally present लिखोगे तो mentally present हो नहीं तो नहीं हो इसको लिखो जल्दी से हाँ ठीके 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 Is this clear? किसी का chat आनी रहा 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 है हाँ mentally present लिख दो भाई नहीं तो start नहीं करेंगे present नहीं mentally present लिखो proper ठीक है? अब देखो the resultant of two vectors A and B is perpendicular to A तो यार अब मुझे एक चीज़ बताओ अगर तुमारे दो vector लग रहे है लेट्थ से यार ये दो vector ऐसे लग रहे है एक A लग रहा है एक B लग रहा है तो उनका resultant कहीं बीच में नहीं आएगा येसी आएगा न उसका resultant तो कहीं यहाँ पे याएगा वो कभी A से perpendicular नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा वो इसके बीच में कहीं चला जाएगा तो A और B के बीच में एक obtuse angle होना मांगता है और options को भी देखो कि उनका resultant कहीं यहां पर आज़ा और perpendicular to A हो जाए, याना तुम्हें कोई ऐसे कीच रहा है तो तुम्हें कोई ऐसे कीच रहा है तो तुम्हें यह चीज़ समझ में कि ऐसा कुछ होगा, figure अच्छा नहीं बनाओगे तो तुम समझ नहीं पाओ, इस question को, इस question को अब मैं crack करना च यहां से सुनना, मैंने उस पर एक force लगाया A, फिर मैंने उस पर एक force लगाया B, मैंने उस पर एक force लगाया B, है ना 90 degree से ज़्यादा angle है, बोलो, है ना जल्दी से बताओ, 90 degree से ज़्यादा angle है, क्या यही है, यही situation होगी कुछ, तभी resultant बीच में आएगा, तो कोई यहां स खीच रहा है, कोई यहां से खीच रहा है, तो A के perpendicular resultant लग रहा है, है ना, अब this is equivalent to, इसका resultant क्या आता है, अब यह बहुत important है, समय ना, दो figure बनाओंगा, क्योंकि नहीं तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा, नहीं तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा, हो क्या रहा है, इसका resultant यहां पर ऐसे लग रहा है, है ना, यह, ऐसे लग रहा है, 90 degrees to A, A के direction से 90 degrees, ऐसे ना, ऐसे लग रहा है, यह बात समझ मा रही है, या तो यह लगाओ या यह लगाओ, या तो यह लगाओ और यह B by 2 है, क्या यह बात समझ मा गई, या तो ये दोनों forces लगाओ या ये resultant लगाओ दिस और दिस पहले ये बात समझवा गई ए परपेंडिकलर भी है और इसका बी बाई टू भी है सब कुछ लिख दिया मैंने ये दोनों फिगर यही चीज बता रही है forces में कि मुझपे एक force A लग रहा है एक force B लग रहा है और मै ऐके परपेंडिकलर जा रहा हूं एके परपेंडिकलर जा रहा हैं मजा रहे हे है जल्दी से बता। मजा ह रहे है अब तुम जलो मान थीटा हमें थीटा निकालने आई यू गैज रेडी अभी सबसे किलर स्टेप आएगा अगर तुम मेंटली प्रेजेंट हो तो मैं खतम कर देता हूं सवाल को दो सेकिंड में कर दूंगा मैं तो खतम दो सेकिंड में बस हो गया कॉसीटा हाफ थीटा जिगोश तो 60 डिग्रीज एंसर इसको समझना बहुत ज़रूरी है अम मैं तुम बताता हूं एक्चिली बी को जब तुम तोड़ोगे अम मैं मैं बुलना चाहरा हूं कि हार बॉड़ी यहां पर जाएगी मतलब एक्स में कोई फोर्स नहीं हो इस दोनों चीजों को समझना बी को जब तुमने तोड़ा वेक्टर को तोड़ना तुम्हें असानी से आता है तुम्हें पता है यह को साइन स्टिक्स होता है तो यह हो जाएगा बी कॉस थीटा और यह हो जाएगा बी साइन थीटा अब इंट्रेस्टिंग ली अगर रिज resultant भी होगा, is equals to r which is equals to b by 2, तो यहां से तुम अच्छानी से निकाल सकते हो कि cos theta half है, theta तुमारा 60 degrees है, तो तुमारा answer 150 degrees है, you are done, ठीक है, thank you so much everyone, this was about today's class, इसको ध्यान से देख लेना, इसको follow कर लेना, अगर नहीं समझ माया है, तो बार बार देखना, अच्छी नीन तभी आएगी, अगर तुमने यह method समझ लिया, क्यार पहले यह समझ माया है, यह और यह दोनो equivalent है, यह दोनो resultant है, यहां पर है नो, और यह यह ही resultant होना चाहिए, वाय का, B cos theta is equals to R, और R B by 2 given है, तो B cos theta is equals to B by 2, cos theta is equals to half, theta is equals to 60 degrees, answer is 90 plus 60, done, क्योंकि answer निकालना था तुम्हे, angle between A and B, very good problem, thank you so much everyone, मैंने आपको 2-3 method बता दिये, मैंने आपको हर बार relatable चीज़े बताए, कोई भी ऐसी bookish चीज नहीं थी, अभी तक तुम्हें लग नहीं रहोगा कि तुम vector पढ़ रहे हो, I am very sure, अगर तुमने follow कि है 1-2-3 lectures, यह मैं तुमें confidently बता सकता हूँ, क्योंकि तुम Hindi में पढ़ रहे हो, यह world का best content पढ़ रहे हो, तुम vectors का, I can be so sure about it, क्योंकि मैंने सारा content पहले से देख रहा है, पिछले अभ्यास का, जो second है, उसको जरूर attend करना, अगर आप मेरे से और interact कर सकते हो, करना चाते हो, telegram को join कर लेना, अगर आप हमारी team उडान के साथ पढ़ना चाते हो, तो definitely anacademy के subscription पर आजाना, क्यों, क्योंकि यह India का best result generate करने वाली team है, इंडिया की number one technology पर पढ़ाती ही, highest percentage selection मिलेंगे, तीन बार लगातार, 100%, उसके बाद, आल इंडिया rank 1, rank 1 से लेकर rank 1000, शायद ही कोई ऐसी rank होगी, जो इन teachers ने produce नहीं करी, over the years, यलगार and योधा are the number one batches of the country today, number one batches, percentage selection की बात करे, all India ranks की बात करे, उसके बाद अगर आप देखेंगे, they are also the authors of the top ranker series, which is one of the most trending books for question practice in the country today, उसके लावा आप देखेंगे 11, 9th और 10th, 11, 9th और 10th के बच्चों के लिए, है न, 2 साल और 2 साल का subscription best है, ठीक है, और 12 मेने वाला subscription dropper के लिए, but I would suggest कि आप iconic लो, iconic में कुछ extra चीज़े मिलती है, जैसे किताब है, iconic mentor और voice call feature में priority, तो अगर आप ये afford कर सकते हो, तो अगर इसका price थोड़ा जादा होता है, तो आप ये ले लेना, उडान code use करने का क्या फायदा होगा, उडान code use करोगे तो आपको दोनों subscription, या कोई भी subscription लोगे, आपको maximum possible discount मिलेगा, आपको एक mentor नहीं मिलेगा, आपको उनका personalized telegram का access मिलेगा, आपको यलगार योधा का premium access मि खुल जाएंगे, not just that, उडान code use करने से, it is configured to give you the maximum possible benefit and discount on anacadly, ठीक है, इसके बारे में सबको बता देना, thank you so much बचो, चैनल को subscribe जरूर कर लेना, क्योंकि है जो subscribe करता है, जो like करता है, उसका दिल बहुत बढ़ा होता है, thank you so much, वो हमारा होसला भी बढ़ाते है, अब पुर